लेकिन जब सारा काम पकवान बन जाए, वो गंदगी उसमें डाल दीजिए, पूरा भोजन बर्बाद हो जाता है। उसी तरह से सरकार के अंदर हुआ। ये निश्चित तौर पे ये लोग को जो स्थिति है, सिर्फ सत्ता में बने रहने के लिए गठबंधन को तोड़ना, लोगों का संतुलन बिगड़ चुका है।
के गठबंधन को जोड़ना।
mahagathbandhan के लोगों का संतुलन बिगड़ चुका है, चाहे वो चंद्रशेखर जी हों, चाहे वो शेर बहादुर जी हों, हिंदू धर्म के बारे में पीछे हो रहे हैं। एक मुस्लिम के वोट बैंक के लिए आप इतना बड़ा काम कर रहे हैं जिससे कि हम सनातनी को गाली, माँ दुर्गा को गाली बक दें, हम रामायण को झूठी साबित कर दें, इस तरह से क्या दिखलाना चाहते हैं? ये ईडी गठबंधन वाले सब mahagathbandhan के लोग ठगबंधन के लोग हैं, सब लोग मानसिक रूप, लेकिन आप विकास की बात में पीछे हो रहे हैं, व्यवहार के बारे में पीछे हो रहे हैं, संस्कार के बारे में पीछे हो रहे हैं, सनातनियों के बारे में पीछे।
से बीमार।
Bihar के युवा देख रहे हैं डिग्री लेके बैठा हुआ है, बाहर के दूसरे राज्य के लोग शिक्षक बन गए हैं।
दरअसल में Bihar से बाहर के लोगों को जो बुलाते हैं, बड़े पैमाने पर घोटाला करवाते हैं, उनकी बहाली को लगाते हैं, उनसे उनको दो साल के छः महीने के बाद फिर जांच पड़ताल करके उनको निलंबित करके वापस कर देते हैं।
कलेक्शन करते हैं।
पैसा जो दो नंबर का उगाही हो कि इनके पास आता है, बड़े बड़े रैकेटियर इनके पास है, जो तमाम यूपी के लोगों को बुला करके बड़े पैमाने पर हर विभाग में संविदा पर घुसाने का काम करते हैं।
बातचीत करने के लिए Bihar सरकार के पूर्व मंत्री ramsurat rai जी हैं। क्या कहेंगे नीतीश कुमार जी अभद्र भाषा का उपयोग कर लेते हैं कभी कभी।
ये तो उनकी मानसिकता के ऊपर डिपेंड करता है कि कब क्या बोलते हैं, और एक बार नहीं दर्जनों बार मानसिक संतुलन को उन्होंने खोया है। चाहे वो अशोक चौधरी के पिताजी के पुण्यतिथि का मामला हो या पत्रकार के साथ सर में सर टक्कर मिलाने का हो, उनके कंधे पर सो जाना हो, महिलाओं के बारे में अभद्र टिप्पणी करना हो, या सीनियर पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के बारे में जो अभद्रतापूर्वक उन्होंने टिप्पणी रे तो कहा तुम तराम किया, ये सारी बातें आप समझ सकते हैं कि मानसिक रूप से वो उनका दिवालियापन हो चुका है। उनको अब पद पर से हट जाना चाहिए और सन्यासी के रूप में बैठना चाहिए, काम करना चाहिए।
जीतन राम मांझी को जिस तरह से तू तू मैं मैं करके बात किया गया, क्या एक मुख्यमंत्री को ये हक होता है कि किसी को तू करके बात किए?
पूरे पूरे देशवासियों को मैं कहना चाहूँगा कि ये जीतन राम मांझी के साथ नहीं, ये महादलितों के साथ इन्होंने इस तरह का व्यवहार किया है। पूरे महादलित को प्रताड़ित करने का काम किया है। निश्चित तौर पे जनता सब देख रही है, महादलित देख रहे हैं कि एक ऐसे सब लोगों के बारे में जिस तरीके से उन्होंने टिप्पणी किया है, क्योंकि उनसे पाँच साल पहले से पहले विधायक हैं, ये पचासी में बने, वो अस्सी में बने, इनसे उम्र भी उनका ज़्यादा है, ये भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं, ये वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, तो वो खुद अपने आप को भी कोसते हैं कि मैं गधा था, मैं मूर्ख था, हमने इसको बना दिया। तो ये सारी बातें एक साथ मैं कहना चाहूँगा ओवरऑल कि मानसिक रूप से ये बीमार हो चुके हैं, जो हमारे अध्यक्ष जी कहते हैं मेमोरी लॉस। इस तरह से कई एक बात को जोड़ सकते हैं। बहुत बातें हम लोग नहीं कहना चाहते, हम लोग से काफ़ी सीनियर हैं, लेकिन आप मीडिया के साथ ही पूछते हैं तो मैं बताना चाहूँगा कि इनको कहीं ना कहीं अच्छे इलाज की ज़रूरत है, कहीं ना कहीं आराम की ज़रूरत है, कहीं ना कहीं अच्छे लोगों की संगत की ज़रूरत है। जब से mahagathbandhan के साथ गए तब से इसका मानसिक संतुलन बिगड़ता जा रहा है।
अगर कोई हक माँगता है तो उसे लाठी मारा जाता है, आंगनबाड़ी को पीट दिया गया।
ओवरऑल मैं कह रहा हूँ, पूरे Bihar के साथ आंगनबाड़ी हो, आशा कार्यकर्ता हो, टीचर हो या किसी संघ संगठन के लोग हों, तमाम लोगों के साथ ही ऐसा दुर्व्यवहार किया गया है, किया जा रहा है। फेरा फेरी सबको पिटवाना, फेरा फेरी सबको फंसाना, फेरा फेरी सबको प्रताड़ित करना, सबको तुम तराम करना, ये तुम तराम को जीतन राम मांझी सीनियर हैं इसलिए बात चल गई। ऐसे इन्होंने कई एक बार कहा लोगों ने। अब आज mahagathbandhan के नेता तेजस्वी यादव जी बैठे हुए हैं, उनके बारे में इन्होंने क्या कहा था, तुम अपने बाप से पूछो। नितिन नवीन जी को क्या कहा, मतलब लोग उम्र में छोटे हैं, क्षम्य हैं, लेकिन एक सीनियर सिटीजन जो मुख्यमंत्री रह चुका है, वो अस्सी साल उम्र है, आपका बहत्तर साल उम्र है, आपसे पाँच साल पहले विधायक बने, और वैसे लोगों को आपने इस तरह से प्रताड़ित किया, ये डायरेक्ट महादलित को टारगेट कर रहे हैं आप, ये बहुत गलत बात है, ये सब नहीं चलने वाला है।
क्या लगता है मंत्री जी, एक बिहारी है अपना, यहाँ एक कानून बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए? कहीं ना कहीं वो लोग कभी राम पे टिप्पणी कर देते, कभी रामचरितमानस पे टिप्पणी कर देते, क्या एक कानून होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
mahagathbandhan के लोगों का संतुलन बिगड़ चुका है, mahagathbandhan के लोगों का संतुलन बिगड़ चुका है, चाहे वो चंद्रशेखर जी हों, चाहे वो शेर बहादुर जी हों, कोई रामायण के बारे में, कोई दुर्गा जी के बारे में, कोई सनातन के बारे में, तमाम ईडी गठबंधन के जो लोग हैं, जिनको उठा के देख लीजिए, सनातनियों पर प्रहार कर रहे हैं, संतों पर प्रहार कर रहे हैं, ये रामायण पर प्रहार कर रहे हैं, ये लोग माँ दुर्गा पर प्रहार कर रहे हैं, तो ये कहाँ जाएँगे, कैसे लोग हैं? आप इनकी मानसिकता को समझ सकते हैं। जो हम खुले शब्दों में कह सकते हैं कि ये लोग एक दूसरे छवि के लोग हैं, दूसरा ही भाषा बोलते हैं, तुष्टिकरण की राजनीति करना चाहते हैं, एक वर्ग को खुश करने के लिए तमाम अपने परिवार के लोगों को, Bihar के बहन बेटियों को भी इज्जत तार तार करने का काम करते हैं।
अमित शाह Muzaffarpur आए थे, कितना असर पड़ेगा India गठबंधन को?
अमित शाह जी आए हैं, आएँगे, आते रहेंगे। अब जेपी नड्डा जी आते हैं, आए हैं, आएँगे, आते रहेंगे। आदरणीय हमारे जितने दल के नेता आएँगे, आते हैं, आते रहेंगे। फर्क तो इतना पड़ा है कि Bihar की जनता ये मन बना ली है, चौबीस तो तय है, पच्चीस भी हमारा हो, इसके लिए दोनों चुनाव एनडीए का हो और दोनों का में अपना बीजेपी का मुख्यमंत्री हो, ये लक्ष्य जनता तय करने जा रही है।
तो चुनाव जो होगा जातिवाद होगा, आरक्षण को लेकर क्या विचार है आपकी?
आरक्षण जो जिन्होंने दिया, हम लोगों ने सर्वसम्मति से माना, उसको स्वीकार भी किया, सब कुछ किया। जाति जनगणना का भी हम लोगों ने बहिष्कार नहीं किया, समर्थन किया, आरक्षण का भी समर्थन। जो हित की बातें हैं, Bihar के तेरह करोड़ जनता के हित की बातें हैं, बीजेपी उनके साथ है। जहां अनहित होगा हम उनके खिलाफ हैं।
क्योंकि अनहित कभी नहीं चलेगा। हम विपक्ष है, विपक्ष सरकार का ही अंग होता है, जनता का ही एक परिवार का सदस्य होता है। तो विपक्ष हमेशा आईना दिखाने का काम करती है, बताने का काम करती है, जहाँ पर आप गलती कर रहे हैं। जाति जनगणना ने आपने कराया है, सही रिपोर्ट होना चाहिए। वार्ड लेवल, पंचायत लेवल, प्रखंड लेवल, जिला लेवल, विधानसभा लेवल, एमपी लेवल का ब्रोडकास्ट कीजिए, सब लोग चेक करेंगे, चेक कर लेंगे, आप पर जो अंगुलियाँ उठ रही है वो उठना बंद हो जाएगा।
ग्रेजुएट सात प्रतिशत बताया गया।
निश्चित तौर पे देखिए, ये तैंतीस साल इन्होंने जो राजनीति किया, हम लोग के कारण, हम लोग के संगति के कारण बहुत सारा काम हुआ, लेकिन जब सारा काम पकवान बन जाए, वो गंदगी उसमें डाल दीजिए, पूरा भोजन बर्बाद हो जाता है। उसी तरह से सरकार के अंदर हुआ कि निश्चित तौर पे ये लोग को जो स्थिति है, सिर्फ सत्ता में बने रहने के लिए गठबंधन को तोड़ना, गठबंधन को जोड़ना, हम कैसे बने रहे इसके लिए राजनीति करना। तो निश्चित तौर पे जाति जनगणना हो, आरक्षण हो, सब कुछ ठीक किया आपने, लेकिन आप विकास की बात में पीछे हो रहे हैं, व्यवहार के बारे में पीछे हो रहे हैं, संस्कार के बारे में पीछे हो रहे हैं, सनातनियों के बारे में पीछे हो रहे हैं, हिंदू धर्म के बारे में पीछे हो रहे हैं। एक मुस्लिम के वोट बैंक के लिए आप इतना बड़ा काम कर रहे हैं जिससे कि हम सनातनियों को गाली बक दें, हम माँ दुर्गा को गाली बक दें, हम रामायण को झूठी साबित कर दें, इस तरह से क्या दिखलाना चाहते हैं? तो ये ईडी गठबंधन वाले सब mahagathbandhan के लोग, ठगबंधन के लोग हैं, सब लोग मानसिक रूप से बीमार हो चुके हैं।
Bihar के युवा देख रहे हैं डिग्री लेके बैठा हुआ है, बाहर के दूसरे राज्य के लोग शिक्षक बन गए हैं।
दरअसल में Bihar से बाहर के लोगों को जो बुलाते हैं, बड़े पैमाने पर घोटाला करवाते हैं, उनकी बहाली को लगाते हैं, उनसे कलेक्शन करते हैं, उनको दो साल के छः महीने के बाद फिर जांच पड़ताल करके उनको निलंबित करके वापस कर देते हैं। पैसा जो दो नंबर का उगाही हो कि इनके पास आता है, बड़े बड़े रैकेटियर इनके पास है, जो तमाम यूपी के लोगों को बुला करके बड़े पैमाने पर हर विभाग में संविदा पर घुसाने का काम करते हैं। संविदा पर घुसा करके रखते हैं, तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख की उगाही होती है और निश्चित तौर पे इनके बड़े अधिकारी संरक्षण करते हैं, तमाम पैसा कलेक्शन होता है। और कलेक्शन होने के बाद जब दो साल के बाद पता चलता है किसी का फर्जी सर्टिफिकेट है, किसी किसी का फर्जी प्रमाण पत्र है, किसी का फर्जी जाति प्रमाण पत्र है, उसके आधार पर इन्होंने छांटते हैं, दो साल काम भी कराते हैं, बाद में वो लव लेटर लिखते हैं कि तुमको पैसा रिकवरी करना होगा, नहीं तुम पर एफ आई आर किया जाएगा। ये कहाँ का नियम है? आप बहाली करना है तो परमानेंट बहाली करें, आप बहाली करें तो स्क्रूटनी करके करें, जाँच कर करके छः महीना के बाद ही करें, ए टू जेड सही से करें। तमाम Bihar के युवा बेरोजगार हैं, बाहर से लोग आते हैं, अच्छी बात है, आना चाहिए, लेकिन फर्जी लोगों को तो नहीं आना चाहिए ना। मेरे सम, मेरे विभाग में, राजस्व विभाग में संविदा पर इन्होंने मेरे जाने से पहले लगभग ढाई हज़ार अमीन को इन्होंने बहाल किया था, कानूनगो को बहाल किया था, सुपरवाइजर को बहाल किया था। फिफ्टी परसेंट लोग छट गए उसमें से। क्यों छट गए? जब हमने कड़ाई किया, जांच करवाया, फर्जीवाड़ा निकला, अब उस पर एफ आई आर सर्टिफिकेट हो रहा है, सब लोग नौकरी छोड़ के जा रहे हैं। ये क्या करना चाह रहे हैं आप? क्यों उगाही करवा रहे हैं? क्यों अधिकारियों को मौका दे रहे हैं आप? ये जो आपने शिक्षक की बहाली की बीपीएससी में, आपने बीपीएससी में बहाली की, आपने कोई चीज़ का प्रमाण नहीं चेक किया, कोई कट ऑफ मार्क्स नहीं निकाला, कोई आप उसमें D Ed C Ed B Ed को लेना नहीं था उसको ले लिया आपने, नियोजित शिक्षक जो ऑलरेडी पास है उनको ले लिया आपने। ये कहाँ का विडम्बना है? क्या करना चाहते हैं? आंकड़े का खेल जो दिखाना चाह रहे हैं, जनता सब समझ रही है, सारा आंकड़ा आपका फेल हो जाएगा ना आपके Mahagathbandhan से ना आपसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। Bihar की बहन बेटी भी तय कर ली है, Bihar का अति पिछड़ा भी तय कर लिए हैं, सभी समाज के लोग तय कर लिए हैं कि हमको एनडीए में जाना है, एनडीए में मोदी जी को बनाना है और Bihar में भाजपा की अपनी सरकार बने, इसकी तैयारी हो रही है।